ये कहानी उन तमाम बेटों के लिए मिशाल है जो रईज पिता की संतान है और उन तमाम पिताओं के लिए भी सीख है जो अपने बच्चों को दुनिया की तमाम सुँधाय मुल्या करा रहे हैं ये भारती व्यापार की मजबूती का प्रतीख है और ये भारत के रिलिक दर्व की कहानी है। वेटर का काम कर रहे द्रव्य ड्हुल किया सूरत के हीरों के वैपारी के परिवार से आते हैं जिनका वाशिक टर्ण ओवर एक हजार 25 करोड रुपए से अधिक है। द्रव्य के पिता साव जी ड्हुल किया सूरत में हीरों का कारोबार करते हैं। उनकी कमपनी हरे कृष्णा डाइमंड एक्सपोर्ट 6,000 करोड की कमपनी है और 71 देशों में फैली हुई है। साव जी चाते हैं कि उनके बेटे को दुनिया के सभी ऐशो आराम यूही मुहिया करा दें लेकिन ये संभव नहीं है। इसके लिए सोचा कि बेटे को ऐशो आराम मुहिया कराने के लिए कुछ न कुछ अनुभवलेने जरूरी है। कोची में वे अपने परिवार की परंपरा को निभाने के लिए मौजूद थे। साव जी ने अपने 21 साल के बेटे द्रव डोल किया को एक महने तक साधरहन जिंदगी जीनेक और साधरहन सी नौकरी करने कहा। द्रव अमेरिका से मैनेजमेंट की पड़ाही कर रहे हैं। फिलाल वे अपनी छुट्टियों में भारत आये हुए है। 21 जून को वे तीन जोड़ी कपड़ों और कुल साथ अजार रुपए के साथ कोची शेयर आए। पिता का निर्देश था कि उनके पास जो साथ अजार रुपए हैं वे इमर्जेंसी के लिए हैं। सावजी का नाम इससे पहले तब चर्चा में आए जब उन्होंने अपने कंपनी के कर्मचारियों को बॉनस के तोर पर कार और फ्लेट्स तोफे में दिये। सावजीन काम मैंने अपने बेटे से कहा कि उसे अपने लिए पैसे कमानी के लिए काम करना होगा। उसे किसी एक जगा पर एक हफते से ज़्यादा न करनी होगी। वह नय तो पिता की पैचान किसी को बता सकता है। नहीं मोबाइल का इस्तवाल कर सकताए। यहां तक कि घर और पैसा कमाने के लिए संगर्ष करते हैं कोई भी युनिवर्सिटी आपको जिन्दगी की बाते नहीं सिखा सकता यह बस जिन्दगी के अनुभवों से सीखी जा सकती है द्रवी ने पिता को दी हुई चुनोती दी को स्विकार कर ली वह एक ऐसी जगे जाना चाहता है जहां कि पांस दिन मेरे पास नहीं तो नौकरी थी नहीं रहने को कोई जगे मैं साथ जगों पर नौकरी मांगने गया और लोगों ने इंकार कर दिया मुझे पता चला कि लुगों के लिए नौकरी क्या एहमिया तो द्रव्य जहां भी नौकरी मांगने गया उन्होंने जूटी क पहले कभी मैंने पैसे की चंता नहीं की थी, यहां मैं दिन में 40 रुपए खाने के लिए संगश कर रहा था, मुझे लॉज में रहने के लिए रोजाना 500 रुपए चाहिए थी, और कितने मुश्किल से सब मैं, एक महीने बाद वापस द्रवे अपने घर लोट गए, और अपन संतान को ये बताने के लिए कि किस तरीके से पैसा कमाया जाता है, किसी भी कमपनी के लिए करमचारी कितनी जरूरी और एहमियक चीज होती है, किसी करमचारी को दे कर कभी भी कोई कमपनी नुक्सान में नहीं जा सकती है, जैसा कि इस दैमंड व्यापारी ने अपने धोफे के रूप में अपने बोनस के रूप में अपने करमचारियों को पिछले साल एक फ्लैट और एक कार भी दी यही सीख वो अपने बच्चे को देना चाते थे कि पैसा बहुत मुश्किल से कमाया जाता है संगर से कमाया जाता है इसको फालतू बेकार नहीं करना चाहिए यह सब रसूपदार और रहीस बच्चों की लिए एक सबक है और एक रहीस पिता जो अपने लाड़ प्यार में अपने बच्चे को पत ब्रहमित करने का एक रास्ता भी कई बार दिखा देते हैं उससे भी बचने का एक बहुत बड़ा सबक है